आखिरकार भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच का पहला ओडीआई खत्म हो गया। जैसे कि हमें काफ़ी एक्सपेक्टेशन थे कि का, काफ़ी ज़बरदस्त मुकाबला होगा, काफ़ी कड़ा मुकाबला होगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। भारत आसानी से ये मैच जीत गया। हालांकि इस मैच में बल्लेबाजी का नहीं बल्कि गेंदबाजी का बोलबाला रहा। भारतीय टीम के hardik pandya कप्तान थे और उन्होंने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला लिया। ये फैसला जल्दी अच्छा साबित हो गया जब ट्रेविस हेड सिर्फ पाँच रन के स्कोर पर आउट हो गए। लेकिन इसके बाद भारत को अगली विकेट के लिए काफ़ी इंतज़ार करना पड़ा और वो गिरा स्टीव स्मिथ के रूप में सतहत्तर की स्कोर पर। इसके बाद क्या हुआ, मैच ऐसा पलटा कि हमेशा की ऑस्ट्रेलिया की जो टेस्ट सीरीज में जैसे कि कोलैप्स हो रहा था उस तरह से ही कुछ हुआ। अगला विकेट एक सौ उनतीस पर मिचेल मार्श का गिरा, एक सौ उनतालीस पर लाबुशाने, एक सौ उनहत्तर जोश इंग्लिस, चौहत्तर ग्रीन, चौरासी स्टोइनिस, चौरासी फिर से मैक्सवेल, एक सौ अट्ठासी पर सचिन अबॉट, एक सौ अट्ठासी पर एडम जंपा। तो जो टीम शुरुआत के पंद्रह ओवर में ऐसा लग रहा था कि तीन सौ, तीन सौ बीस के आसपास ये स्कोर बना सकती है, वही टीम आखिरकार भारतीय गेंदबाजों की वजह से एक सौ अट्ठासी पर ही ऑल आउट हो गई। इसमें सबसे बड़ा हाथ रहा मोहम्मद शमी का, जिन्होंने छः ओवर में सत्रह रन देकर तीन विकेटें ली। उसके बाद सिराज, जिन्होंने भी पाँच ओवर, पाँच पॉइंट चार ओवर में उनतीस रन देकर तीन विकेट लिए। लेकिन जीत में जो सबसे बड़ा अहम रोल रहा वो रविंद्र जडेजा का, जिन्होंने नौ ओवर में छियालीस रन देकर दो विकेट लिए। बात करते हैं भारतीय बल्लेबाजी की। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया की बल्लेबाजी शुरुआत तो काफ़ी अच्छी रही थी, लेकिन भारत की बल्लेबाजी की शुरुआत कतई भी अच्छी नहीं रही। जी हाँ दोस्तों, भारत के तीन विकेट तो सिर्फ सोलह रन पर ही गिर गए थे। इसके बाद शुभमन गिल और hardik pandya के बीच थोड़ी साझेदारी हुई, जिसके वजह से थो ऐसा लगने लगा कि भारत शायद ये मैच जीत जाएगा। तभी hardik pandya आउट हो गए और केएल राहुल का साथ देने आए रविंद्र जडेजा। जी हाँ दोस्तों, ऐसा लग रहा था अगर यहाँ पर अगर कोई विकेट गिर जाता है तो भारत हार भी सकती है, लेकिन केएल राहुल ने और रविंद्र जडेजा ने यहाँ पर कोई विकेट नहीं गिरने दिया और भारत को ये मैच आसानी से जिता दिया उनतालीस पॉइंट पाँच ओवर में, यानी इकसठ गेंदें शेष रहते भारत ने ये जीत हासिल कर ली। इसमें जैसे कि मैंने आपको बताया अहम योगदान रहा रविंद्र जडेजा का, जैसे कि दो विकेटें तो उन्होंने ली ही थी, लेकिन यहाँ पर उन्होंने पार्टनरशिप भी की राहुल के साथ। उन्होंने उनहत्तर गेंदों में पैंतालीस रन की पार्टनरशिप की, जो काफ़ी काम आई। और केएल राहुल के तो क्या कहने, जी हाँ दोस्तों, केएल राहुल ने आज काफ़ी समझदारी भरी पारी खेली, काफ़ी संयम से खेला। इक्यानवे गेंदों में पिचहत्तर रन बनाए, सात चौकों और एक छक्के की मदद से, और स्ट्राइक रेट था बयासी का। लेकिन दोस्तों इनका सबसे बड़ी तारीफ करना चाहूँगा कि जब भारतीय टीम काफ़ी संकट में थी तब इन्होंने सिंगल सिंगल डबल से स्कोर को आगे बढ़ाते हुए ये जीत हासिल कराई और अपनी 50 भी की, जिसके बाद थोड़ा स्ट्राइक रेट उन्होंने अपना बढ़ाया भी। इस तरह से भारत ने पहली ओडीआई में ऑस्ट्रेलिया को हराकर तीन मैचों की सीरीज में एक जीरो से आगे है। अब देखना ये रोचक रहेगा कि क्या ऑस्ट्रेलिया अगली मैच में पलटवार करती है, क्या भारत को वो अगला मैच हराने में कामयाब होती है, जिससे ये सीरीज एक एक की बराबरी पर जाके तीसरा मैच और भी रोचक हो। आप सबको क्या लगता है इसकी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके राय ज़रूर दीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, good bye.